हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और बहुत सारे बच्चों का डिमांड था कि सर application कैसे लिखना चाहिए, इस पर आप एक वीडियो बनाइए। तो आज की इस वीडियो में प्यारे बच्चों, चाहे आप नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ किसी भी क्लास में होंगे, जो इंग्लिश या हिंदी का वीडियोज आते हैं प्यारे बच्चों, वो सब कॉमन रहता है। आप किसी भी क्लास में आप बिल्कुल प्रॉपर रूप से तैयारी कर सकते हैं। और आज ये जो application है वो Book Bank से है। और हाँ प्यारे बच्चों, आपके यदि चार नंबर क्वेश्चन आता है तो पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे, यदि पाँच अंक का क्वेश्चन आएगा तो भी पूरा नंबर मिलेगा। हाँ, बट आपको सिस्टमेटिक ढंग से लिखना है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर राइटिंग से कितना नंबर कट जाता है, तो मैं एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ कि आपका राइटिंग कैसे भी हो, लेकिन टीचर उसे भली भांति से पढ़ सके। यदि टीचर उसे पढ़ लिया प्यारे बच्चों, तो आपके माइनस एक नंबर भी नहीं होने वाले। कारण है, आपको लिखाया किस लिए जाता है, क्योंकि आप किसी भी प्रश्न का उत्तर सटीक तरीके से कितना अच्छा दे पाते हैं। अब उसे यदि वो टीचर पढ़ लिया तो आपके नंबर कटने के कोई चांसेस नहीं रहते हैं। तो राइटिंग पर बहुत सारे बच्चे फोकस कर रहे हैं, तो राइटिंग मायने रखता है, क्योंकि राइटिंग से क्या होता है, टीचर एक आकर्षक हो जाता है कि बच्चा अच्छा लिखा है। लेकिन यदि आपका लिखा हुआ टीचर पढ़ लिया तब पर भी आपको बराबर नंबर मिलेंगे। तो शुरू करें प्यारे बच्चों application लिखने का सिस्टमेटिक ढंग से। सबसे पहले तो कॉपी में आपको प्यारे भाइयों राइट हैंड साइड पर ही application लिखना है हमेशा। तो क्वेश्चन पहले समझते हैं, इसके बाद application लिखे। अधिकांश बच्चे क्या करते हैं कि क्वेश्चन को नहीं पढ़ते कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया, बस application देखते हैं। सिक लीव की जगह Book Bank का लिख दे कि बुक, Book Bank का आया है, पता चला लाउड स्पीकर का लिख दिए। कुछ बच्चे समझ ही नहीं पाते कि क्या पूछा है क्या नहीं, बस application देखे, जो घर से पढ़ के आया है उसे लिख देते हैं। ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन पढ़े, राइट एन application, मतलब आपको एक application लिखना है टू the principal, यानी आप आपके अपने ही प्राचार्य जी को, ऑफ your school, अपने ही स्कूल के प्राचार्य जी को एक application लिखना है, आवेदन बनाना है। क्या लिखना है भैया? Requesting him to grant your some books, मतलब कुछ, आ, बुक लेने के लिए आपको आग्रह करना है, आ, विनम्र निवेदन करना है, since you can not buy them, क्योंकि आप उसे नहीं खरीद सकते हैं। आपको अपने प्रिंसिपल को एक आवेदन बनाना है कि मुझे कुछ बुक दे दीजिए जो कि मैं नहीं खरीद पा रहा हूँ। ओके, तो शुरू में क्या करना पड़ेगा प्यारे बच्चों, आपको वही सिस्टमेटिक ढंग से लिखना पड़ेगा, जिसे आप देना चाहते हैं उसे पहले यहाँ पर डिनोट करेंगे, उसे आदरपूर्वक। तो आपको लिखना है टू, तो थोड़ा सा एक दो लाइन छोड़ देते हैं क्वेश्चन के बाद। यहाँ पर मैं लिखता हूँ टू, ठीक है, क्या टू, यहाँ पे मैं टू लिखता हूँ। एक चीज और ध्यान रखना है प्यारे बच्चों कि जो यहाँ से मैं स्टार्टिंग करता हूँ पूरा नीचे तक पूरा सेम इसी लाइन को मैं दोहराऊंगा, ठीक है। और यहाँ पर थोड़ा सा कामा कर दो, कामा का विशेष महत्व है टू, इसके बाद the principal, और मीनिंग पर जरूर ध्यान देना है, मीनिंग गलत नहीं होना चाहिए। प्रिंसिपल का P R I N C I P A L, to the principal, P R I N C I P L, ठीक है। अब गवर्नमेंट कोई भी स्कूल हो सकता है, तो जी ओ वी टी लिख दें, पूरा मीनिंग यदि आपसे नहीं भी आ रहा पेपर में जी ओ वी टी लिख दें। हायर सेकेंडरी एच आई है ना, H I G H E R ना लिखकर शॉर्ट नेम लिख दें, higher secondary school S C H double O L. तो ऐसे में क्या होते हैं, आपके मीनिंग भी गलत नहीं होते और नंबर भी कटने के चांसेस नहीं होते। To the principal government higher secondary school. फिर आप जहां से भी हो, जैसे मैं लिख देता हूं जबलपुर, कहां से, जबलपुर, और फिर प्यारे बच्चों एमपी, एमपी लिख देता हूं। जहां से भी आप हो, जहां के लिए यहाँ पे कोई विशेष एड्रेस नहीं दे के रखा है तो आप कहीं भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ओके, इसके बाद एक लाइन छोड़ देना और इसके जस्ट नीचे सब्जेक्ट छोड़ देना। क्या, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद प्यारे बच्चों इस तरह से आपको है ना आगे लिखना है एन application, आप application दे रहे हैं, an application, an application for book bank, for book bank, book bank मतलब Book Bank से, जैसे आपके स्कूल पे लाइब्रेरी है, Book Bank है, वहां से हमें कुछ पुस्तक देने के लिए हम यहाँ पर सब्जेक्ट का मतलब विषय, आज का हमारा ये जो हम आपको आवेदन दे रहे हैं वो किस विषय पे है, क्योंकि जब आपका प्रिंसिपल यदि आपका आवेदन पा रहा है तो वो तुरंत पहले विषय देखता है कि कौन सा विषय पर ये छात्र ने हमें आवेदन दिया है। इतना क्लियर है, ऐसा लिख पाएंगे, पूरे पूरे नंबर मिलेंगे। यहाँ पर आपको है ना पूरा फुल स्टॉप लगा देना है। फिर प्यारे बच्चों एक लाइन छोड़ देना है और यहाँ पर लिख देना है respected sir, respected, respected sir. और यदि आपसे रिस्पेक्टेड नहीं बनना तो बस आपको सर बस लिख देना है। इसके बाद लाइन बिल्कुल नहीं छोड़ना है, नीचे से सेम लिख देना है। सेम लिखना है प्यारे बच्चों कि I beg to say that, क्या लिखना, I beg to S A by say, I beg to say that, T H A T, ठीक है, यानी मैं कुछ कहना चाहता हूं, आपसे कुछ कहना चाहता हूं कि I am, I am a student, मैं एक छात्र हूं, student, I am a student, मैं एक छात्र हूं, of your school, your school, S C H double O L, आपके स्कूल का एक छात्र हूं। इतना क्लियर है, ठीक है, यहां तक लिख सकते हैं। फिर आपको बता देना है I am, यानी मैं, I am studying, S T U D Y I N G, I am studying, कौन से क्लास में पढ़ रहे हैं, इन क्लास, किस क्लास में, इलेवेंथ तो आप इलेवेंथ लिख दें, नाइन्थ तो नाइन्थ लिख दें, ट्वेल्थ तो ट्वेल्थ में, ठीक है। आप किस क्लास में हैं, इलेवेंथ क्लास में है। फिर आपको लगा देना है फुल स्टॉप, यानी I am studying in class eleventh, यानी इलेवेंथ क्लास में हम पढ़ रहे हैं। इसके बाद आपको लिखना है कुछ ना कुछ तो कारण बताना है प्यारे बच्चों कि क्यों आप ले रहे हैं, आपके पास क्या क्षमता है क्या नहीं है, वो चीज़ तो बताना पड़ेगा। तो आपको बताना है कि my father, my father यानी आपके पिता, या फिर T H E R, my father is a, is a is a poor man, यानी मेरे पिताजी गरीब आदमी हैं, ठीक है, और गरीब है इसी कारण से प्यारे बच्चों आपके पास क्षमता नहीं, my father is a poor man. तो आपको लिख देना है आगे कि पुअर मैन, साथ में ऐसा भी लिख सकते हो पुअर मैन के साथ he is a, he is a farmer, यानी क्या है, एक किसान है, गरीब है और एक किसान है। भैया बहुत कम इनकम है, किसान को क्या इनकम होता है, मात्र खेती से जो भी होता है। तो farmer, F A R M E R, meaning बिल्कुल नहीं गलत करना है आपको, ठीक है। फिर आपको लिखना है हम सक्षम नहीं है, एबल मतलब योग्य होता है, अनेबल मतलब अयोग्य होता है, मतलब असक्षम। कहने का मतलब आप जो भी आपके स्कूल पे बुक लग रहा है उस बुक को फॉलो करने में आप सक्षम नहीं है, तो आपको लिखना पड़ेगा I am unable. क्या I am unable, unable मतलब हम सक्षम नहीं है, अनएबल, I am unable क्या, टू बाय यानी खरीदने के लिए, बी you by to buy, क्या खरीदना है, the following, F O double L O W I N G, following books, यानी जो बुक्स आपके स्कूल में लग रहे हैं उस चीज़ को फॉलो करने के लिए हम आयो मतलब अक्षम में हैं, यानी हमारे पास क्षमता नहीं है। तो आपको थोड़ा सा एक लाइन फिर छोड़ देना है, या कि यहाँ से लिख देना है, या कि यहाँ से लिखें सो आई, यानी हम अब रिक्वेस्ट कर रहे हैं, so I request, request, request you, मतलब हम आपसे आग्रह करते हैं कि kindly to grant, kindly to grant from, ये मीनिंग गलत है प्यारे बच्चों, एफ आर ओ एम होता है, एफ आर ओ एम, ठीक है, फ्रॉम का होता है F R O M, from the book bank, यानी हम आपसे आग्रह करते हैं कि कृपया हमें बुक बैंक से कुछ भी बुक्स देने की कृपा की जाए। इतना लिख देंगे बस, कोई दिक्कत नहीं। फिर आपको लिखना है योर्स स्टूडेंट, ठीक है, यहाँ पर नीचे लिखना है प्यारे बच्चों, वैसे तो एक लाइन यहाँ पर लिख सकते हैं थैंकिंग you, क्या लिखना है, thanking you, T H A N K I N G, thanking you, ठीक है, लिखना yours, yours student, your student, student में आपको कामा लगा देना है, नेम लिख देना है, नेम विशाल साहू, जो भी आपका नाम हो, विशाल साहू लिख सकते हैं। फिर आप यहाँ पर लिख दें क्या, मान लीजिए आपका यदि डेट है तो डेट लिख दें, कौन से डेट को दे रहे हैं डेट, जैसे मान लीजिए आज कौन सा तारीख है, कुछ भी लिख सकते हैं आप। यहाँ पर मैं छोड़ देता हूँ जगह, बस इतना लिखना है। ओके, इतना आप लिखते हैं तो पूरे के पूरे बराबर नंबर मिल जाएंगे। आप किस क्लास में यहाँ पर लिख भी सकते हैं, name Vishal Sahu, class twelfth, class ninth. हालांकि आप पहले ही बता चुके हैं कि हम क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट हैं। तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों आप application लिख सकते हो किसी भी, है ना, application को आप इस बेस पे लिखेंगे तो आपको बराबर के बराबर अंक भी मिलेंगे। तो उम्मीद करता हूं बच्चों आज इस वीडियो में आप लोगों ने application लिखना सीख लिया, पूरे एक एक शब्द का अर्थ भी बताया मैं। और इसी प्रकार जो भी application आपको चाहिए एक सरल भाषा में, सरल लैंग्वेज में, ताकि आप लोगों को याद हो सके। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में अपना राय बताएंगे और प्लीज़ अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। इसी प्रकार वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।